Hello, welcome to Ken Studies CAPF AC 2020 का अब लास्ट वीक बच रहा है, आज संडे हो गया। अब नेक्स्ट संडे जो होगा आप 10 बजे एग्जाम में बैठ जाओगे। 10 बजे मीन्स 9:50 तक आपका गेट क्लोज हो जाता है, तो यानी कि आप 9 ए एम के आसपास आप एग्जाम सेंटर पे पहुँच जाओगे। ट्राई ये करोगे कि आपको टाइमली पहुँचना है वो उस चीज को। तो देखो जो लास्ट वीक है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है। ए लॉट ऑफ टाइम क्या है कि वॉर का आप जब प्रिपरेशन करते हो कहीं भी, तो वॉर का प्रिपरेशन बहुत लंबा टाइम होता है और many time war happen in just sometime in day, sometime in hours, it is decided. Your war will end for 5 hours. 5 hours में आपका वॉर एंड हो जाएगा। 2 टाइम्स आपको फाइट करना है और वो फाइट दूसरे से नहीं करना है। यहाँ इसकी सबसे बड़ी ब्यूटी है कि फाइट आपको अपने आप से करना है। आप no doubt a lot of candidates are fighting for the same jewel, लेकिन आपको अपने आप से स्ट्रगल करना है, आपको अपने को हराना है। आप जो आज हैं कल उसको अपने को बेटर प्रूव करना है। तो आप लास्ट वीक जो भी है वो एक तरह से ये मानो कि आप कुरुक्षेत्र के मैदान में पहुँच चुके हो, सेनाएँ दोनों आमने सामने है और बस शंख बजने की देर है। लेकिन उस ड्यूरेशन में आपको जो है अपने एक कहते हैं ना कि जो सेना है कंटिंजेंट है वो उसके दस्ते को प्रॉपर निगरानी ये कि उसमें जो है मोराल ये अप रहे, वो किसी भी समय जैसे ही शंख बजे, रणदुदुम्भी बजे तो वो फाइट के लिए तैयार हो जाए। तो सेम सिचुएशन आपके लिए है, आप उसी स्थिति में खड़े हो, you are standing in front of uh, your enemy, you can say uh, your enemy is no one but uh, your own preparation, the today's preparation, uh, you should defeat yesterday's and tomorrow's you should be uh, better than today. That's the thing. और that day means next Sunday जब आप एक्चुअल में हो तो आप अपने बेस्ट में हो, आप अपने पीक में हो। अब जो भी आप है देखो, consolidate whatever you read till now, just revision now. अब कोई भी चीजें ये करना ही नहीं है। वो जो कहते हैं ना, conquer must be followed by consolidation, C C conquer must be followed by consolidation. Whatever you conquered, conquered in the sense की सिलेबस, जितना भी सिलेबस आपने कवर कर लिया, अब ये चीज के लिए पेन मत लो कि इतना हमारा छूट गया, नहीं, जितना पढ़ा है उस पर कितना कमांड है, अब ये डिसाइड करेगा कि आप इन हो या आउट हो, व्हाट एवर। अब बल्कि किसी ने जस्ट इमेजिन करो कि कुछ चीजें नहीं पढ़ा, कुछ चैप्टर नहीं पढ़ा, कुछ चीज, सब्जेक्ट पे फुल कमांड नहीं है, फॉरगेट ऑल थिंग।
जिस पे कमांड है उसको रिवाइज करो। लॉट ऑफ टाइम होता है ना कि वो चीज को आप पढ़े हुए हो, एग्जाम में आपका कंफ्यूजन होता है, क्योंकि यूपीएससी के क्वेश्चन में दिस इज द ब्यूटी कि ऑप्शन बहुत अच्छे सेट करते हैं। समटाइम यही चीजें होती है कि ऑप्शन के कारण आपको आता हुआ क्वेश्चन भी नहीं बनता है, और समटाइम ऑप्शन की ब्यूटी ये होती है कि नहीं आता हुआ क्वेश्चन भी आपसे बनता है। लॉट ऑफ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि क्वेश्चन एक्चुअल में डिफिकल्ट थे, लेकिन ऑप्शन को इस ढंग से उन्होंने सेट किया कि यदि आपका क्लिक कर गया, माइंड क्लिक कर गया, दिमाग क्लिक कर गया, तो वो आप इजीली उसको बना लोगे, उसको इजीली सोल्व कर लोगे। समटाइम क्या है कि एक्चुअल में आपने उसको पढ़ा है, जो दिया हुआ वो जान भी रहे हो, लेकिन ऑप्शन इस ढंग से उन्होंने सेट करा है कि कुछ चीजें आपको कंफ्यूजन 50-50 में आकर के रह जाते हो। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि अब whatever you read till date, whatever question you attempted, तो वो उसको आप प्रॉपर तरीका से revise revise revise. Just imagine करो कि टेस्ट, इस संडे को हम टेस्ट अपलोड नहीं किए हैं, हमने बोला था कि मे बी अपलोड होगा, लेकिन हम अपलोड नहीं कर रहे हैं। अब जो भी है मान के चलो कि जैसे हमने 18 टेस्ट अपलोड किया, तो उसमें से जितने भी आपने सपोज 5 टेस्ट या आप कहीं से भी और का कहीं सपोज आपने कहीं का फ्री का भी टेस्ट था, सपोज हमने फ्री का 2 टेस्ट दिया या आपने 5 टेस्ट अटेम्प्ट किया, 10 टेस्ट अटेम्प्ट किया, कहीं भी उस चीज को फिर से आप प्रॉपर करो। जित जिसने भी जो दो टेस्ट, तीन टेस्ट, पांच टेस्ट, जितना टेस्ट को आपने अटेम्प्ट किया है उसको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करो। प्रीवियस ईयर पेपर को फिर वन टाइम आप नेक्स्ट जो आपका कमिंग बच रहा है उसमें आप पूरे के पूरे रिवाइज कर लो, उसको प्रॉपर तरीका से आप जो भी बच रहा है उसको रिवाइज कर लो, ठीक है। तो ये आपका रिवीजन जो होना चाहिए। अब जितना से जिसने शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स इसी टाइम में काम आता है कि आपने 150 पेजेस का शॉर्ट नोट्स बना रखा है, क्रक्स बना रखा है, क्रिस्प नोट्स बना रखा है, तो उसको जो है आप मल्टीपल टाइम्स अभी भी है कि उसको 3 4 5 बार उसको रिवाइज करो, रिवाइज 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 री रिवाइज कर सकते हो, ठीक है। तो अब न्यू चीजें कुछ भी पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, जस्ट रिवीजन। उसके बाद पॉजिटिविटी मस्ट बी मेंटेन्ड। अब देखो ये चीजें कभी भी ये नहीं करो कि इस बार अब नहीं हो पाया, अब ऐसा है हम नेक्स्ट अटेम्प्ट देते हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी वन का देखते हैं। वॉट एवर विल हैपन वो आपको डिसाइड करना है। जो ट्वेंटियथ दिसंबर है उसके इवनिंग में आपको डिसाइड करना है कि क्या होना है। वो आप उस इवनिंग में जब आप पेपर दे करके आ जाते हो, आप, आप अपने परफॉर्मेंस से सेटिस्फाई नहीं होते हो, तो नो डाउट आपको छोड़ना नहीं है। आप हमेशा एक फाइटर हो, एक वॉरियर हो, तो आपको वो छोड़ना नहीं है। लेकिन अभी इस चीज को ये मत, इस निगेटिविटी एकदम मत लाओ दिमाग में। जो कुछ आपने जितना भी पढ़ा हुआ है, maybe lot of things जो आपने किया हुआ है उससे चीजें कवर हो जाए। ऐसा नहीं है ना कि आप यदि 1 ईयर से पढ़ रहे हो, कोई 1 ईयर से, कोई 2 ईयर से, कोई 6 मंथ से पढ़ रहे हो, तो आप चीजों को जानते हो, आप वैक्यूम में नहीं जा रहे हो, आप जीरो नहीं जा रहे हो, आप तबुला रासा होकर के नहीं जा रहे हो, ब्लैंक स्लेट होकर के नहीं जा रहे हो, आप कुछ ना कुछ चीजों को जानते हो। Whatever will happen, obviously है एग्जाम के बाद सब लोग नहीं सेलेक्ट होगे, सब लोग सेलेक्ट हो गए हुए होते तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं होती, कंपटीशन की भावना ही नहीं रहती थी। हाँ एग्जाम में फॉर्म भर दिए और हमारा सिलेक्शन पक्का है, वो सिचुएशन तो है नहीं। तो आपको कंपटीशन है, कंपटीशन अपने आप से भी है और कंपटीशन दूसरे से भी है। किसी ने मान के चलो अपना बेस्ट किया, उसने बहुत अच्छा किया, लेकिन वो सही से पूरी चीजों को नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो आपको क्या है कि पॉजिटिविटी को हमेशा मेंटेन ये करके रखना। सो पॉजिटिविटी आपका हमेशा उस ड्यूरेशन में, अब वन वीक है, देखो लंबा समय one month two month three months रहता है तो वो मेंटेन शायद उसमें दिक्कत होता है, बट वन वीक आप मेंटेन रख सकते हो। Forget all thing, don't call unnecessary persons की हाँ हाँ ये है वो है, lot of wherever there is disturbing, don't go in that direction, ठीक है। आप इस समय for one week just give yourself, give one week to yourself, dedicate completely to yourself, take yourself as your best friend and give one complete dedicated week to yourself, और don't deviate here and there, okay. Next आपका है take care of your health. Health also important है। देखो एक चीज और होती है कि अभी विंटर का सीजन है, इन विंटर सीजन मान के चलो डिपेंडिंग ऑन की कौन uh, कहाँ सेंटर दे रहे हो। Suppose someone is in South India और western part of India, suppose in western part some suppose Maharashtra as well as Gujarat, तो there you will not feel any problem. But uh, in North India and other places, you will feel very uh, cold. In uh, that cold environment, you have to write in that way. So uh, take care of your health, uh, take uh, warm water if possible, uh, just uh, for uh, one week, uh, take warm water and all, take proper uh, care of your health, क्योंकि ये अभी बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके हम जिस कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के फेज में uh, पास हो रहे हैं, तो उसमें से क्या है, ऐसे भी हेल्थ का बहुत अधिक इंपॉर्टेंट इशू है। उस चीज़ का प्रॉपर केयर रखो, चाहे जो भी है, एक सप्ताह तक के लिए गर्म पानी ही पियो, प्रॉपर तरीका से टाइमली खाना खाओ, और दिन में बेटर है कि सोने का हैबिट नहीं डालो, रात में अपना एटलीस्ट जिस टाइम में एग्जाम है तो वो उस चीज उस टाइम में अवेयर रहो, ठीक है। ये उनके लिए है जिनको थोड़ा सा कंफ्यूजन लगता है, जो थोड़ा घबराए हुए हैं कि आंधियों को जिद है जहां बिजलियां गिराने की, मुझे भी जिद है वहीं आसियां बनाने की। हिम्मत और हौसले बुलंद है, खड़ा हूं अभी गिरा नहीं हूं, अभी जंग बाकी है और मैं हारा भी नहीं हूं। आपका वन वीक है तो उस चीज में आप इससे मोटिवेशन लें, ओके। जो भी है आपके पास क्वेश्चन क्यूरी, कुछ पर्सनल क्वेश्चन है तो आप व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क करें या फिर टेलीग्राम नंबर पे, ठीक है। तो पॉजिटिविटी को मेंटेन रखते हुए इस वीक को प्रॉपर तरीका से यूज करें और रिवीजन करें। Okay, thank you.